आज खास आपके लिए इन गर्मियों में एक रेगुलर पीने वाली हेल्दी ड्रिंक लेके आई हूँ नमस्कार, सावेदिश टाइल में मैं साथना आपका हार्थिक स्वागत करती हूँ यहाँ एक वेट लोस रेसिपी है साथ ही कौश्टी पेशन की समस्या को जड़ से खतम करते है गर्मियों के मौसम में डेली इसका सेवन करने से तन और मन परसंद रहता है तो चलिए इस परसंद चित मन से बढ़ चलते हैं अपनी केचिन की ओर सबसे पहले भिगो देते हैं एक एक चमत चिया सीट्स और गौंत कतीरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके बेनिफिट्स डाल दूँगे वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि यह हमारे सिहत के लिए कितने जरूरी है इन दौनों को ही हमने एक एक कप पानी में भिगो दिया तकरीबन दो घंटे के लिए और ठक कर रखतेंगे इसको और दो घंटे के बाद हम देखेंगे कि यह देखिए कितना फूल गया यह गौन कतीरा हमारे सिहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदमन्द होता है और यह देखें यह भी कितना फूल गया है चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं यहाँ पर हम एक नेबू को कुछ इस तरह से काटेंगे यह रेश्टरेंट स्टाइल से हमने यह नेबू काटा है और इसमें बहुत चूस निकलता है इस तरह से काटने से आप भी ट्राइ कर सकते हैं इस तरह से कटिंग करना नेबू को यह देखे, यह तीन पीसेज में हमने काट लिया और इसके सीट्स सारे हमने निकाल दिये हैं और यहाँ पर कुछ इस तरह से हमने निचोड लिया, बढ़ी हैं से निचोड लेके यह ड्रिंक आप डेली इसको बना सकते हैं, यह देखें, यह इतना सारा जूस निकल के आगया और यहाँ पर हमने पुदीन लिया है, तक्रिवन 15-20 पत्तियां पुदीने की हैं और आधा नेबू हमने काटके डाल दिया है, और इसको थोड़ा सा कूट लिया है, अब अरेंज करेंगे, यह किस तरह से बनेगा यह आइस डालेंगे, एक ग्लास में भर के, तक्रिवन हाफ ग्लास हम आइस से भर देंगे और इसमें यह पुदीना और नेबू जो हमने कूटके डाला था इसको डाल देंगे, और पाकी 3-4 चमच हमने कौन कतीरा डाल दिया, और रोस सीरप डाल दिया रोज सीरप आप अपने टेस्ट के कोर्डिंग डाल सकते हैं और यहां पर डाल दिया हमने ब्लेक सॉल्ट और चाट मसाला अब इसको फिल कर देंगे सोडा वाटर से और यह हो गई ड्रिक रेडी बस एक चीज की और कमी है वह भी हम इसमें ऊपर से डाल देंगे यह जीया सीट्स जीया सीट्स और गॉंद कतीरा यह हमारी सीक्रेट रेसिपी है इसको आप जरूर ट्राइए करिए अपनी हर ड्रिक में इसका यूज कर सकते हैं और बेनिफिट उठा सकते हैं सिहत बना सकते हैं यह ड्रिंग पी के इससे कई सारी बिमारिया ठीक होती है यह कौंद कतीरा के बारे में मैं डिस्किप्शन बॉक्स में डालूगी को आप जरूर इसको पढ़ें दो यह मैं दूसी तरह सीरेंच कर रहे हो कौंद कतीरा डाला और फिर चियाँ सीर्श डाले और यह निवॉ डाल दिया और पुदिन डाल दिया रूज सिरप डाला निवु कतूच डाला आइस टाले और फद दोर वाटर से this is the मेरी स्टैल से रोज मोहतो अब इसे बनाए अपने स्टैल और डेली बनाए पीजिए और पलाइए और सिहत बनाएए उमीद है ये रैसिपी जरूर पसंद आई होगी मिलती हो एक और नई रैसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई